नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पॉपकॉर्न मेकिंग का business कैसे शुरू करें और कैसे पॉपकॉर्न बेचकर अच्छा खासा इनकम हम जनरेट करें अपने लिए। दोस्तों, पॉपकॉर्न खाना किसे पसंद नहीं है? बड़े से लेकर बूढ़े तक, बच्चे तक सभी को पॉपकॉर्न खाना बहुत पसंद है। पॉपकॉर्न सेहत के लिए हानिकारक भी नहीं होता, स्वास्थ्य पे कोई ख़राब असर भी नहीं डालता है, इसलिए लोग इसे खाना भी बहुत पसंद करते हैं। तो अगर कोई इस popcorn का business करना चाहता है, इस business में आना चाहता है, तो उसे क्या करना होगा, चलिए जानते हैं। सबसे पहली बात, पॉपकॉर्न क्या होता है वैसे हम सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी फॉर्मेलिटी के लिए ही सही, जानकारी के लिए बता दूं कि ये एक तरह का स्नैक्स है जिसे सभी खाना पसंद करते हैं। ये मक्के के दाने से बनता है। मक्के के दाने को गर्म करने पर ये फूलने लगता है, जिसे पॉपकॉर्न कहते हैं। पहले ये प्लेन पॉपकॉर्न के रूप में ही सिर्फ बिकता था, पर अब कई तरह के फ्लेवर्स मसाले में ये बिकने शुरू हो गए हैं। कई तरह के फ्लेवर्स इसमें जो हैं अब आने शुरू हो गए हैं, जैसे कि cheese popcorn, tomato popcorn, green popcorn और भी कई तरह के फ्लेवर्स जो है वो मार्केट में अब मिलने लग गए हैं पॉपकॉर्न में। तो इन्हें बेचकर आप अच्छी कमाई कर सकते हैं, अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इस business को शुरू करने के लिए दो तरीके हैं। पहला तरीका छोटे लेवल पे, आप गांव में हो या शहर में हो, कहीं भी हो आप रहते हो, एक ठेला एक स्टॉल लगाकर आप स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा तरीका बड़े लेवल पे, आप किसी मॉल के अंदर या बाहर या सिनेमा घर के आसपास या मेन मार्केट में कहीं भी आप जो है इसे आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि पॉपकॉर्न बनाने के लिए ज़रूरी सामग्री क्या लगता है। तो देखिए, सबसे पहले तो इसके लिए मक्के के दाने लगते हैं। इसके अलावा नमक, तेल या फिर घी या फिर जिस फ्लेवर का आप पॉपकॉर्न बना रहे हैं उस फ्लेवर से रिलेटेड सामग्री चाहिए। साथ ही चाट मसाला या फिर गरम मसाला चाहिए। साथ ही पैकिंग के लिए जो पैकेट्स आते हैं, जो पॉलीथीन बैग्स आते हैं, वो चाहिए होंगे। ये सब जो है आप इजीली मार्केट से आप ख़रीद कर ला सकते हैं। और मक्के के दाने की अगर बात करें तो अगर आप सीधा किसान से संपर्क करके ख़रीदें तो आपको ज़्यादा सस्ता भी पड़ता है और आपको ज़्यादा फ़ायदा भी देखने को मिलता है। वैसे ये भी आपको नॉर्मली मार्केट में मिल ही जाता है। तो अब बात करते हैं कि भाई अभी सीज़न भुट्टे का चल रहा है, अगर आप इस business को अभी स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय है। अभी आपको मार्केट में भुट्टा जो है वो इजीली आपको मिल जाता है। वैसे तो बारह महीने आप चाहें तो popcorn का business बारह महीने चलता है, तो बारह महीने तो रॉ मटेरियल मिलता ही है, लेकिन अभी सीज़न है तो अगर आप स्टार्ट अभी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। तो इस business को अगर आप करना चाहते हैं तो इस business में कुछ ज़रूरी मशीनरीज और उपकरण भी लगते हैं। तो वो क्या है? तो देखिए, सबसे पहले पॉपकॉर्न बनाने के लिए मशीन चाहिए आपको, जो कई तरह के साइज़ में मिलता है, ठीक है। अगर एक आपको समझाने के लिए कहूँ तो महज़ बीस हज़ार के अंदर अच्छी मशीन आपको मिल जाती है पॉपकॉर्न बनाने वाली।
साथ ही पैकिंग की मशीन आपको चाहिए होती है जो पैकेट को सील करे, तो वो मशीन भी आपको लेनी होती है। अब बात करते हैं कि पॉपकॉर्न को बनाने की प्रक्रिया क्या होती है। तो देखिए, पॉपकॉर्न को मशीन से बनाया जाता है तो ज़्यादा इजी पड़ता है। तो अगर देखें कि इसका प्रोसेस क्या है, तो इसे बनाने के लिए पहले मक्के के दाने को अलग-अलग करके कुछ दिनों तक आपको कड़ी धूप में सुखाना पड़ता है और उसके बाद फिर मशीन में तेल डालना होता है, फिर नमक डालना होता है, फिर मक्के के दाने को डालना होता है और फिर मशीन को स्टार्ट करना होता है। फिर ये मक्के के दाने को हीट करता है और फिर ये फूल कर पॉपकॉर्न बनकर तैयार हो जाता है। पॉपकॉर्न की पैकिंग कैसे करेंगे उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो देखिए, पॉपकॉर्न की पैकिंग अगर आपको करनी है तो सिंपल सा तरीका है कि आप जो पैकेट्स, जो पाउच लेकर आए हैं उनमें आप जो है पॉपकॉर्न को डालिए और आप जो पैकिंग सीलिंग मशीन जो आपके पास है बस उससे आप उसे सील कर दीजिए पैकेट को। सिंपल सी बात है बस। अब आगे बढ़ते हैं और असली बातों पे अब थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि अगर आप इस business को स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है वो आपको लोकेशन तय करना होता है कि कहाँ पे आपको स्टार्ट करना है। जैसे कि मेन मार्केट में करना है, सिनेमा घर के आसपास करना है, किसी मॉल के अंदर या बाहर करना है, किसी पार्क के पास करना है, किसी भी दूसरे ऐसे भीड़ भाड़ जगह पे करना है जहाँ पे आपको लगता है कि यहाँ पे करने से business जो है वो चलेगा। तो इस तरह का लोकेशन आपको खुद तय करना होता है कि कहाँ पे आपको स्टार्ट करना होता है, मतलब कहाँ पे आपको स्टार्ट करना है ये आपको तय करना है, ठीक है। उसके बाद तय करना है कि किस लेवल पे स्टार्ट करना है, बड़े लेवल पे, छोटे लेवल पे, किस तरह से, ठेले पे, स्टॉल पे या शॉप रेंट पे लेके, ये सब आपको तय करना होता है। उसके बाद जो है आते हैं अगली चीज़ पे कि क्या इस पे कोई लाइसेंस लगता है, कोई रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। तो देखिए, अगर बात इसमें करें कि सिंपल तरीके से आप बना रहे हैं और बेच रहे हैं तो फिर इसमें आपको कोई लाइसेंस नहीं चाहिए होता है। लेकिन अगर आप पॉपकॉर्न को अपने ब्रांड नेम से बनाकर बेचना चाहते हैं तो फिर आपको जो है इसमें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा अपने business को, साथ ही ट्रेडमार्क लाइसेंस भी लेना पड़ेगा, एफ एस एस ए आई का लाइसेंस भी लेना पड़ेगा, जी एस टी लाइसेंस भी लेना पड़ेगा, ठीक है। अब असली बात पे आते हैं कि अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कितना खर्चा होता है इस business को स्टार्ट करने के लिए। तो देखिए, जैसे कि मैंने कहा था, छोटे लेवल पे अगर स्टार्ट करेंगे तो कम बजट और बड़े लेवल पे स्टार्ट करेंगे तो बड़ा बजट। लेकिन छोटे लेवल की ही बात को कहते हैं समझने के लिए, तो देखिए तीस से चालीस हज़ार के अंदर ईज़िली आप जो हैं मशीन, सारे रॉ मटेरियल, सब कुछ जो है आप ख़रीद कर ईज़िली इस business को स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इस business को करने के लिए आज के दौर में जैसे हर business के लिए लोग अपनी business का मार्केटिंग करते हैं, प्रमोशन करते हैं, तो अगर आप करना चाहें तो आप भी अपने इस popcorn business की मार्केटिंग कर सकते हैं। आपको बस पैम्पलेट्स और पोस्टर्स छपवाने होते हैं जिसमें आप जितने तरह के पॉपकॉर्न बेच मतलब बेच रहे हैं, जितने फ्लेवर के आप पॉपकॉर्न बनाकर बेच रहे हैं उसको मेंशन करना होता है और वो आपको जो है लोगों को बांटने होते हैं, लोगों तक पहुंचाने होते हैं। अब इसके ज़रिए जो है पैम्पलेट के ज़रिए, पोस्टर पोस्टर के ज़रिए, न्यूज़पेपर के ज़रिए ऑफलाइन में आप इस चीज़ को, अपना business को प्रमोट कर सकते हैं। साथ ही सोशल मीडिया यानी कि ऑनलाइन के ज़रिए भी आप अपने business को प्रमोट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि प्रॉफिट इसमें कितना देखने को मिलता है। तो अगर देखिए बेसिक मैं बता दूं आपको तीस हज़ार से पचास हज़ार इजीली कमाया जा सकता है इस business से छोटे लेवल पे। एकदम कम से भी देखें, एकदम कम भी देखें तो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक भी आप जो है इजीली इस business से कमा सकते हैं। पर शर्त यह है कि आपका जो लोकेशन है वो सही होना चाहिए और दूसरा शर्त यह है कि आप जो पॉपकॉर्न बेच रहे हैं, जितने भी तरह के फ्लेवर के पॉपकॉर्न बेच रहे हैं, उसका टेस्ट इतना अच्छा होना चाहिए कि कस्टमर अगर एक बार खाए तो बार-बार आपसे ख़रीदने को आए, बार-बार आपसे ख़रीदे। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा business है और आपको आए दिन मार्केट में देखने को मिलता ही होगा। सिनेमा घर में आप जाते होंगे, मॉल में जाते होंगे या किसी मेन मार्केट में जब आप जाते हैं तो आपको ये देखने को मिलता ही है popcorn का business. तो मैंने इसके बारे में आपको बताया है। अगर ये business आपको करना है, आप करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा business ऑप्शन है और बहुत ही कम बजट से आप शुरू कर सकते हैं और अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं।